नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से smart business plus YouTube परिवार में और मैं दीपक कुमार हाजिर हूं आपके सामने खेती किसानी की एक और नई इन्फॉर्मेटिव जानकारी लेकर। किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है कि आप बहुत ही स्वस्थ और मस्त होंगे। आज हम आ गए हैं फिर से एक बार और खेत पर आज आपके लिए बताएंगे एक पावरफुल जैविक कीटनाशक बनाना। तो यदि आप भी एक जैविक कीटनाशक घर पर तैयार करना चाहते हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हमने इससे पहले भी एक जर्दे के पत्तों से कीटनाशक बनाया था तो उसके भी काफ़ी अच्छे रिव्यू मिले हैं, रिजल्ट मिले हैं, किसान भाइयों ने बहुत ही अच्छा बताया है। तो हम एक और आपके लिए दवा बनाना सिखाना चाहते हैं तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि हमने एक डी आर क्रिएशन ब्लॉग, एक family blog YouTube channel create किया है, तो उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, कृपया उसे सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वहाँ पर आपके लिए बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, देखने को मिलेगा, हमारी डेली रूटीन, डेली लाइफ से संबंधित और मोटिवेशन की कुछ वीडियोस मिला करेगी। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो इस वीडियो में हम जो कीटनाशक बनाने जा रहे हैं वो बनाएंगे हम नीम की पत्तियों से, ठीक है। नीम की पत्तियों से बना सकते हैं, निमोली से बना सकते हैं या नीम की खली से बना सकते हैं। तो फिलहाल में जो सीज़न चल रहा है वहाँ पर हमें अभी तो फिलहाल में नीम की पत्ती मिल सकती है, फिर मार्केट से नीम की खली मिल सकती है। तो हम बनाएंगे नीम की पत्ती से। तो आपके लिए क्या करना है, कम से कम दो केजी नीम की पत्ती ले लेनी है। यदि नीम की निबोली मिल जाती है तो और भी बेस्ट है। यदि नीम की पत्ती और नीम की निबोली नहीं मिल रही है तो नीम की खली एक केजी ले लीजिए, ठीक है। उनकी बढ़िया अच्छे से चटनी बना लीजिए, पत्ती हो चाहे नीमों की निबोली हो, इनकी कम से कम आप बढ़िया दोनों की अच्छे से दो किलो लेना है, उनकी चटनी बना लीजिए। चाहे तो मिक्सर ग्राइंडर से पीस लीजिए, चाहे किसी सेल कुल्लड़ या लक्कड़ जो भी बोलते हैं आपके यहाँ पर, उससे आप बढ़िया कूट कर और इसकी चटनी बना लीजिए, या फिर ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं मिक्सर में। चटनी बनाने के बाद में उसमें दस लीटर गाय का गौमूत्र डाल दीजिए, ठीक है। दो केजी नीम की पत्ती या निमोली हो गई, दस लीटर गौमूत्र हो गया। गाय गौमूत्र कौन सा चाहिए? देसी गाय का गौमूत्र। देसी गाय का गौमूत्र है तो ले लीजिए, देसी गाय नहीं है तो देसी बैल का ले लीजिए, ये भी नहीं है तो फिर भैंस का ले सकते हैं, ठीक है। तो ये आप ले लीजिए। इसके बाद में आपको क्या करना है, इसी में एक किलो हरी चिरपी वाली तीखी वाली जो मिर्ची आती है उसकी चटनी बना लेनी है। हरी मिर्ची ना मिले तो लाल जो मिर्ची रहती है, लौंगा मिर्ची जिसे बोलते हैं, वो मिर्ची ले लीजिए, वह भी काफ़ी ज़्यादा तीखी चिरपी होती है। यदि दो भी ये भी ना मिले तो आपके लिए लाल मिर्च का पाउडर लेना है तीखा वाला, कितना कम से कम एक के जी, ठीक है, वो भी इसमें डाल दीजिए। इसके बाद में आपके लिए ढाई सौ ग्राम लहसुन लेना है। लहसुन को बढ़िया अच्छे से छीलकर उसकी चटनी बनाकर उसमें ये भी डाल दीजिए। कम से कम तीन से चार दिनों तक इसको बढ़िया मिलाकर इसमें रख दीजिए। सुबह से हम टालते रहिए, किसी डंडे से या हाथ से चलाते रहिए और कपड़े से ढककर रख देना है। ध्यान रहे कि उसमें मच्छर मक्खी नहीं बैठना चाहिए। जब दो से तीन दिन बाद अच्छे से ये सन जाएगा तो इसको चढ़ा दीजिए चूल्हे पर, मतलब कि गैस पर, भट्टी पर चढ़ा दीजिए। जहाँ पर हमने दस के जी या दस लीटर जो गाय का गौमूत्र लिया था, लगभग तीन चार लीटर टूट जाना चाहिए। इतना खोलाइए, इतना उखाल लीजिए, इतना उबाल लीजिए।
जब ये इतना टूट जाए, पाँच छः लीटर जब आपका शेष बचे तो फिर आपके लिए इसको 24 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देना है। फिर इसके बाद में आपके लिए 24 घंटे बाद जब आराम से ठंडा हो जाए तो इसको कपड़े की सहायता से छान लीजिए, ठीक है। तो छानने के बाद में जो लिक्विड, जो सॉल्यूशन आपके लिए मिलेगा वो एक पावरफुल ज़बरदस्त कीटनाशक मिलेगा और इस कीटनाशक का तोड़ कहीं भी किसी भी कीटनाशक के आगे नहीं रहेगा। आपकी फसल में किसी भी तरह की इल्ली हो, मच्छर हो, मक्खी हो, माऊ हो, तेला हो, चेपा हो, रस चूसक कीट हो, कुछ भी हो, हरे कलर की इल्ली हो, काले कलर की हो, किसी भी तरह की इल्ली हो, सब खत्म हो जाएंगे। जैविक है, पहली बार में असर आपको थोड़ा दिखाई देगा, दूसरी बार में और ज़्यादा दिखाई देगा, तीसरी बार में बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाई देगा। तीन चार बार स्प्रे करने के बाद में आपके खेत में किसी भी तरह का मच्छर, मक्खी या इल्लियाँ दिखाई नहीं देगी। तो हर आठ दिन में आप स्प्रे करते रहिएगा, फिर आपको ये पता नहीं चलेगा कि खेत के अंदर इल्लियाँ है कि नहीं है और थी तो वो कहाँ चली गई। तो घर पर बनाइए, पैसा कुछ भी खर्च नहीं होना है, सब कुछ घर पे आराम से मिल जाता है। लहसुन घर पे मिल जाएगी, मिर्ची घर पे मिल जाएगी, गौमूत्र घर का है, तो नीम की पत्तियाँ घर की है, तो बताइए पैसा का खर्च हुआ। हज़ारों रुपये आप बचा सकते हैं इस प्रकार। और स्प्रे कौन सी फसल पर करना है, स्प्रे आप गोभी पे कर सकते हैं, टमाटर कर सकते हैं, बेल इस पे बैगन पे कर सकते हैं, मिर्च पे कर सकते हैं, लौकी, कद्दू, करेला, गिलकी, तोरई सब पे कर सकते हैं आप, ठीक है। बेल वाली फसलों पर तो बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट इसके मिल जाते हैं। और एक और मरोड़िया रोग जो लगता है उस पर भी थोड़े थोड़े रिजल्ट मिलते हैं। इसमें एक और दवा ऐड होती है, लेकिन उसको ऐड कैसे करना है वो हम बताएंगे नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल में तो कीटनाशक के ऊपर बनाई जा रही है ये वीडियो, तो आप इस विधि को समझ लीजिए, ठीक है। कितना क्या लेना है एक बार फिर से सामग्री को समझ लीजिए। आपके लिए क्या लेना है, दो किलो नीम की पत्ती या निमोली लेनी है, दस लीटर गाय का गौमूत्र, फिर एक किलो लाल मिर्ची या हरी मिर्ची या लाल मिर्च का पाउडर, फिर ढाई सौ ग्राम आपके लिए लेनी है लहसुन, ठीक है ना। इन सब की कूट काट कर चटनी बनाकर उसमें डाल दीजिए, दो तीन दिन तक सड़ने दीजिए। तीन दिन बाद आराम से फिर इसको चूल्हे पर चढ़ाइए, कम से कम तीन चार लीटर गौमूत्र टूट जाए इतना खोलाइए, उखालिए, फिर चौबीस घंटे के लिए छान ठंडा होने के लिए रख दीजिए। चौबीस घंटे बाद इसको छान कर तैयार कर सकते हैं। कितना डोज बनाना है तो पंद्रह बीस लीटर का जो स्प्रे मशीन लेता है उसमें दो सौ लीटर इस दवा को लीजिए और बाकी का पानी डालकर स्प्रे कर दीजिए। आपको लगता है कि खेत में कीड़े ज़्यादा हैं लेकिन दवा ने असर बहुत ही कम किया है, तो दो सौ की जगह चार सौ एम एल ले सकते हैं। अधिकतम पाँच सौ एम एल दवा आप डाल सकते हैं एक पंप में, उससे ज़्यादा मत डालना, अन्यथा फसल आपकी जल जाएगी। यदि आपकी फसल बहुत ही छोटी है, जैसे गोभी हो गया, मिर्ची, टमाटर, बैगन, आपने अभी पंद्रह बीस दिन पहले या एक महीने के अंदर अंदर की फसल है, एक सवा महीने के अंदर, तो आपके लिए तीन चार सौ एम एल से ज़्यादा दवा नहीं डालनी, अन्यथा आपके फसल के पत्ते जल जाएंगे। क्योंकि गौमूत्र जो है एक प्रकार से एसिड का काम करेगा छोटी फसल के ऊपर, तो आपको ये बात विशेषकर ध्यान देनी है।
पहले डेढ़ सौ से दो सौ एमएल का डोज बनाइए। आपको लगता है कि फसल में नुकसान नहीं है और काम कर रही है, दवा ने कम काम किया है, अच्छा किया है, तो वो आपको आइडिया लग जाएगा। इसके बाद में आप अपनी डोज को बढ़ा सकते हैं। जैसे जैसे फसल होती बढ़ी जाएगी वैसे वैसे डोज बढ़ाइए, लेकिन अधिकतम 500 सौ एमएल से ज़्यादा आप स्प्रे नहीं करें तो बेहतर रहेगा। और टेस्टिंग के लिए आप थोड़ी सी दवा बनाइए, उसके लिए पहले स्प्रे कीजिए थोड़े से पेड़ पर या थोड़े से पौधे पर, एरिया पर। आपको लगे कि दवा काम कर रही है तो फिर पूरे एरिया के लिए आप बना सकते हैं, ठीक है। मैं कोई दावा नहीं करता हूँ कि नहीं भैया हंड्रेड नहीं एक सौ एक परसेंट काम करेगी और आप इसको डाल ही दीजिए, मत कीजिए विश्वास मेरे ऊपर। लेकिन पहले थोड़ी सी दवा बनाइए, थोड़े से एरिया में स्प्रे कीजिए, आपको लगे कि काम कर रही है दवा हमने सही बना ली है, तो फिर आप पूरे खेत के लिए तैयार कर सकते हैं। लेकिन जैविक खेती करने में और जैविक दवाइयाँ डालने में आप हज़ारों रुपए बचा सकते हैं। जो भी पैसा बचाया है फसल बिकने के बाद में उसमें ऐड कर दीजिए। आप यकीन नहीं करेंगे आपके पड़ोसी ने एक बीघा खेत से जितना पैसा कमाया है उससे कई गुना आपने कमा लिया है और बचा लिया है पैसा। साथ में मल्टी लेयरिंग फार्मिंग भी करिए तो भी पैसा आप बढ़ा सकते हैं। तो कम ज़मीन से कम समय में लाखों रुपए कैसे कमाना उसके भी कई सारे टिप्स और आइडिया हमने दिए हैं, तो वो आप चैनल पर जाकर देख सकते हैं। आपको इसके अलावा कौन सी दिक्कत आ रही है, किस तरह की खेती करने में समस्या आ रही है, कौन सी खेती करना चाहते हैं, किस तरह की खेती करना सीखना चाहते हैं, कौन सी दवाई खाद या फिर हाई पावर बनाना सीखना चाहते हैं, तो आप कमेंट जरूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम आपकी हेल्प ज़रूर से ज़रूर करेंगे। उम्मीद है आपके लिए वीडियो में दी गई जानकारी पसंद जरूर आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि भाई भी अच्छी जानकारी प्राप्त कर सके। और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें smart business plus YouTube channel को और प्रेस करें बेल आइकन को। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।